हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Veer build house engineering में एक और नए वीडियो लेक्चर के साथ। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं छत की शटरिंग कितने दिन में खोलना चाहिए। छत की शटरिंग के बारे में बात करेंगे, साथ ही साथ में आपको बीम और कॉलम के बारे में भी बता दूंगा। छत की शटरिंग देखिए, सबसे पहले तो ये समझना जरूरी है कि कितने टाइप से हम कर सकते हैं। एक तो जो कच्चा फड़ जो गांव में यूज़ होता है, विलेज एरिया में जनरल लोग यूज़ करते हैं, वो मैंने बताया था। उसके बाद यहाँ पर प्लेट्स का यूज़ किया जा रहा है, प्लाई का यूज़ किया जा रहा है, जो कि मतलब शहर में मैक्सिमम यूज़ होता है और जो कि अच्छा भी है और अच्छे कंस्ट्रक्शन में इसे यूज़ करते ही हैं। यहाँ पर हम प्लाई का वर्क कर रहे हैं। देखिए, कभी भी फैक्टर्स कौन-कौन से इफेक्ट करते हैं concrete formwork में, तो ये चीज़ समझ लेना ज़रूरी है। इसके बाद आप समझिए कितने दिन में खोलना चाहिए तो ज़्यादा बेहतर होगा। ग्रेड ऑफ कंक्रीट की कंक्रीट का कौन सा ग्रेड है, M twenty, M twenty five. Grade of cement, cement का भी ग्रेड होता है, अगर आपको ये जानकारी नहीं है तो सीमेंट की प्लेलिस्ट देख लें। ग्रेड ऑफ सीमेंट, कौन से ग्रेड का सीमेंट है और कौन से टाइप का सीमेंट है, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। और टेम्परेचर, उस जगह का टेम्परेचर कितना है, और साइज़ जो आप बना रहे हैं कंक्रीट मेंबर का, यानी beam, column, slab का, उसका साइज़ क्या है, यानी मोटाई, थिकनेस, ये सारी चीज़ें हैं, कितनी दूरी तक है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी। इसके हिसाब से ही आपके जो formwork है उनको आप निकाल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्यूरिंग की। क्यूरिंग भी आप कितने दिन तक कर रहे हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर स्लैब का अगर आप मान लीजिए जो शटरिंग है वो निकालते हैं या खोलते हैं तो उसको आपको चौदह दिन से पंद्रह दिन में ही खोलना चाहिए कम से कम, और आप ज़्यादा से ज़्यादा इक्कीस दिन ले सकते हैं अगर मान लीजिए वैसा वातावरण है आपके एरिया का। तो अगर वातावरण सामान्य है तो फिर अलग चीज़ है। बाकी सीमेंट पर भी असर पड़ता है, ओपीसी या पीपीसी, उसके अनुसार भी इनके शटरिंग में थोड़ा अंतर आ जाता है। OPC, PPC, rapid hardening cement, कौन सी सीमेंट आप यूज़ कर रहे हैं। बात करेंगे बीम की अगर, तो बीम आपका छः मीटर से कम है, यानी कि लगभग अठारह से बीस फीट तक का है आपका, तो चौदह से पंद्रह दिन में आप खोल सकते हैं। और अगर अठारह बीस फीट से ज़्यादा लंबा आपका बीम है, इस कंडीशन में आप इक्कीस दिन तो लेना ही लेना चाहिए आपको। बात कर ले, मैं ओपीसी सीमेंट की बात कर रहा हूँ, या फिर आप पीपीसी में भी इसे यूज़ कर सकते हैं, जो नॉर्मल हम लोग सीमेंट यूज़ करते हैं। बात करेंगे कॉलम की, तो कॉलम आप सोलह घंटे से लेकर चौबीस घंटे में खोल सकते हैं। वेदर का इस पे ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होती, क्योंकि ये एक वर्टिकल मेंबर होता है और वर्टिकल मेंबर में या वॉल में ज़्यादा कोई ऐसी समस्या नहीं आती। फ्रेंड्स, ये जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, नीचे रेड बटन होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कीजिए। Thank you, शुक्रिया।